और देखेंगे कि हमारा सिम डिटेक्ट हुआ कि नहीं। तो देख सकते हैं गाइस जियो का सिम यहाँ पे डिटेक्ट हो गया। ये कोई फेक वीडियो नहीं था, जो भी था लाइव हमने आपको। हेलो फ्रेंड, कैसे हैं? I hope आप अच्छे होंगे। तो हमारे पास एक रेडमी का नाइन है, आप देख रहे होंगे और हंस भी रहे होंगे कि हो सकता है मैं नाइन ए का पूरा सीरीज बना रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, आप हमेशा वीडियो में देख ले रहे हैं। तो गाइज़ ये नाइन ए में मैं बता दूँ क्या प्रॉब्लम है गाइज़ कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सिम का फॉल्ट है, हमने सिम लगाया हुआ है पर यहाँ पे no sim card दिखाई दे रहा है। तो ये देख सकते हैं बाजू में ये सिम कार्ड हमने यहाँ पे लगाया हुआ है, पर फिर भी यहाँ पे no sim card दिखाई दे रहा है गाइज। तो इसकी सिम हम देखेंगे क्या सप्लाई है, सारा कुछ हम यहाँ पे डिटेल करने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और नए चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसके सारे सोल्यूशंस को और इसकी सप्लाईयों के बारे में हम बताते हैं।
You know that.
तो गाइस चलिए फटाफट हम इसकी सप्लाईयों को बता देते हैं। तो इसकी सप्लाई बता दूं, फिर इसका डायरेक्ट सोल्यूशन मैंने आपको दिया गया है, सब कुछ इसकी सोल्यूशंस के बारे में यहाँ पे बताऊंगा गाइस। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस ये सिम है, सिम वन और सिम टू। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे सिम वन और सिम टू की सप्लाई है गाइस। ये आप देख सकते हैं वी सिम की सप्लाई और ये सिम वी सिम की सप्लाई देख सकते हैं, सिम वन सिम टू की वी सिम की सप्लाई ये है गाइस। तो इसकी सप्लाई मैं बता देता हूँ क्या क्या इस कॉम्पोनेंट लगा हुआ है गाइस। यहाँ पे देख सकते हो ये जो इसके कॉम्पोनेंट है, पावर आईसी के पास दो कैपेसिटर है, जैसा कि आप देख सकते हो सिम वन और सिम टू। यहाँ पे आपका वन पॉइंट एट वोल्टेज आना चाहिए और यहाँ पे भी आपका वन पॉइंट एट वोल्टेज आना चाहिए। तो जब मैंने देखा यहाँ पे वन पॉइंट एट वोल्टेज नहीं बन रहा था तो हमने यहाँ पे पावर आईसी को रिवॉल्व किया। उसके बाद मैंने जो भी किया आपको सामने यहाँ पे रिजल्ट दिखाया हुआ है गाइस। और हम बात करें इसकी रिसेट डाटा और क्लॉक की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रिसेट और डाटा क्लॉक की लाइन, जैसा कि आप देख सकते हैं data reset clock SIM one SIM two, ये सारा का सारा सीपीयू से आ रहा है गाइस, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके बीच की अगर कॉम्पोनेंट की बात करें तो उसी के जस्ट नीचे सिम ट्रैक के नीचे यहाँ पे कॉम्पोनेंट लगे हुए हैं, जैसा कि आप देख सकते हो। यहाँ पे सीरीज में कॉम्पोनेंट लगे हैं दो, और यहाँ पे सारे कॉम्पोनेंट यहाँ पे सिम वन सिम टू के यहाँ पे लगे हुए गाइस। तो एक छोटा सा वीडियो था कि मुझे इनके सप्लाई के बारे में भी आपको थोड़ा सा बताना था कि मैंने नाइन ए के सिम सप्लाई भी आपको यहाँ पे दिखा दी, कहाँ पे आता है इसका वोल्टेज we सिम का, ये देख सकते हैं। यहाँ पे पावर आईसी पर दो कैपेसिटर लगे हुए हैं, जहाँ तक आप देख सकते हो गाइस। तो चलिए अब यहाँ पे दिखाते हैं आपको इसका सोल्यूशन फाइनली। तो गाइज जैसे हमने बोर्ड को खोला तो यहाँ पे सिम वन और सिम टू ये पावर आईसी है, जैसा कि आप दिखाई दे रहा है। पावर आईसी के बाजू में दो कैपेसिटर लगे हुए हैं, यहाँ पे ऊपर नीचे दो कैपेसिटर है जो सिम वन और सिम टू के वोल्टेज के कैपेसिटर है, वी सिम के कैपेसिटर। और जब इसको हमने खोला और जब इसको देखा यहाँ पे वोल्टेज नहीं बन रहे थे गाइस, तो वोल्टेज नहीं बन रहे थे, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा रस्टिंग है यहाँ पे। वाटर डैमेज के कारण आप देख सकते हैं आर एफ I C के पास कितना ज़्यादा रस्टिंग है, आप देख सकते हो वहाँ पे। तो चलिए हम यहाँ पे काम करने वाले हैं, आप देख सकते हैं वाटर जैसे ही केन हमने खोला तो देखा यहाँ पे पूरा रस्टिंग दिखाई दे रहा है। तो चलिए फाइनली देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है और आपको हम बताते हैं। तो गाइस जब हमने देखा कि वी सिम पे वोल्टेज नहीं बन रहा था तो हमने देखा जब रस्टिंग था तो हमने यहाँ पे क्या किया कि आर एफ I C के पास जो रस्टिंग था उसको हमने आर एफ I C को निकाला और रिवॉल्व किया, जैसा कि मैं आपको दिखा दूं। अगर आपका फिर देखते हैं कि ये काम होता है कि नहीं होता है। चलिए पहले हम देख लेते हैं काम होता है कि नहीं होता है। ये हमने सिम को लगा दिया और चालू करके देखते हैं कि हमारा काम होता है कि नहीं होता है गाइस। अगर आपका आरएफ रिवॉल्व करने से नहीं होता है तो आपको क्या करना है गाइस, आरएफ को चेंज करना है गाइस, क्योंकि वहाँ पे वोल्टेज, क्योंकि हमने पावर को भी रिवॉल्व कर दिया था तो भी हमारा 1.8 वोल्टेज नहीं बना। सप्लाई हमारी पूरी सही थी। सप्लाई जैसा कि मैंने आपको बोर्नियो में दिखाई दिया, हार्डवेयर सोल्यूशन में आपको सप्लाई इसकी दिखा दी थी। उसके बाद मैं फुल डिटेल के साथ सब कुछ वीडियो बनाता हूँ गाइस, जैसा कि आपने देखा था। फिर हमने वहाँ पे आरएफ को रिवॉल्व किया और आपका चेंज नहीं होता है तो आपको आरएफ चेंज करना है गाइस। तो ये देखिए फ़ोन हमारा ऑन हो गया है। अभी हम देखते हैं कि हमारा यहाँ पे सिम डिटेक्ट होता है कि नहीं। तो चलिए अब देखते हैं सेटिंग में जा करके कि इसका हुआ कि नहीं हुआ गाइस। तो जा रहे हैं सेटिंग में जा रहे हैं और देख रहे हैं कि सिम हमारा डिटेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये सेटिंग में गए और सेटिंग में जाने के बाद सिम पे जाएंगे, सिम मैनेजमेंट पे, और देखेंगे कि हमारा सिम डिटेक्ट हुआ कि नहीं। तो देख सकते हैं गाइस जियो का सिम यहाँ पे डिटेक्ट हो गया। ये कोई फेक वीडियो नहीं था, जो भी था लाइव हमने आपको बताया। यहाँ पे सिम डिटेक्ट हो गया। अभी जब इसके कैप्स वगैरह लगेंगे, कवर लगेंगे तो नेटवर्क भी आ जाएगा गाइस। तो आई होप ये वीडियो आपको एंडलेस सोल्यूशन आपको मिला। अगर आपको सही लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको तरीका और ट्रिक ये कैसा लगा गाइस। चलिए ठीक है, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.